Bonjour à tous, je m'appelle Saurabh Kumar and welcome to my YouTube channel. आज हम फ्रेंच में बात करने वाले हैं French Pronunciation. हम फ्रेंच को पढ़ते कैसे हैं, तो चलिए आज हम उनके बारे में जानते हैं French Pronunciation के बारे में, जिससे हमें ये हेल्प हो जाएगा कि अगर हम फ्रेंच में कोई भी वर्ड अगर पढ़ना हो तो हम किस तरह से पढ़ सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आज मेरे चैनल पे जो भी नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि फ्रेंच से रिलेटिव जो मैं आज साउंड्स बताने वाला हूं French Pronunciation, इसके बारे में आपको समझ में आ जाएगा कि हम फ्रेंच वर्ड को पढ़ते कैसे हैं। बहुत सारे फ्रेंच वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसके कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, उसका प्रोनाउंस हम कैसे करते हैं वो भी हम देखेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। चलिए हम स्टार्ट करते हैं French Pronunciation के बारे में। यहाँ पे मैंने कुछ लिखा है बोर्ड पे, E U O I G N C H and I double L. इसको हम फ्रेंच में कैसे पढ़ेंगे? अगर इस तरह के वर्ड्स को अगर हम तोड़ तोड़ कर अगर हम पढ़ेंगे तो फ्रेंच की जो पूरी वर्ड्स होती है उसको एक वर्ड्स या एक मीनिंग को हमको पढ़ने में कोई ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा और हम अच्छे से सीख जाएंगे। तो इसलिए मैं आज लाया हूँ फ्रेंच में जो टॉपिक है French Pronunciation के ऊपर, जिसमें हम इस तरह से हर वर्ड्स को देखकर उसको पढ़ेंगे, उसका प्रोनाउंसिएशन जानेंगे कि उसका एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन होता क्या है, और उसके ऊपर हम कुछ एग्जाम्पल्स भी लेंगे और एग्जाम्पल्स में हमें और अच्छे से समझ में आ जाएगा। और उन एग्जाम्पल को हम इस तरह से पढ़ेंगे जहाँ पे इस तरह का प्रोनाउंसिएशन वहाँ पे ज़रूर आएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं फ्रेंच में प्रोनाउंसिएशन। फ्रेंच पढ़ने के लिए हमें French Pronunciation भी जानना बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम French Pronunciation को अगर एक बार जान लेते हैं तो हमें फ्रेंच पढ़ने में कहीं पे भी कोई परेशानी नहीं होगी। तो चलिए हम उन French Pronunciation के बारे में जानते हैं। यहाँ पे मैं कुछ वर्ड्स लेकर आया हूँ और उस वर्ड्स को हम तोड़ तोड़ कर पढ़ेंगे। जैसे कि बहुत सारे आपको वर्ड्स मिलेगा, उसके कुछ हम एंडिंग्स को देखते हैं और एंडिंग्स के थ्रू हम उस वर्ड्स को हम पूरी तरह से फ्रेंच में पढ़ सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे अभी एक एंडिंग लिखा है ई ए यू, इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो होता है ओ। अगर आपको फ्रेंच में कोई भी वर्ड है जहाँ पे अगर आप ई ए यू से अगर एंडिंग होता है तो उसको आप क्या पढ़ेंगे, ओ। क्या पढ़ेंगे, ओ। तो इसके ऊपर मैंने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स भी लिखे हैं, कुछ वर्ड्स भी लिखे हैं। चलिए हम उस वर्ड्स को देखते हैं और उस वर्ड्स में हम नोटिस करेंगे कि ई ए यू से एंडिंग हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने लिखा है अ शापो, अ शापो। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ई ए यू से एंडिंग हो रहा है। अ कूतो, अ कूतो which means a knife. यहाँ पे भी ई यू से, ई ए यू से एंडिंग हो रहा है और हम इसका जो साउंड्स हो रहा है फ्रेंच में वो ओ हो रहा है। अ बातो which means a boat, यहाँ पे भी है। अ शातो which means a palace, a chateau which means a palace, यहाँ पे भी है E A U. A plateau, a plateau which means a tray, यहाँ पे भी ए यू, ए ए यू से एंडिंग हो रहा है। A réseau, a réseau which means a network, यहाँ पे भी ई ए यू से एंडिंग हो रहा है। La peau, la peau which means the skin. L'eau which means the water, यहाँ पे भी एंडिंग हो रहा है और यहाँ पे भी एंडिंग हो रहा है ई ए यू से। तो इन सारे वर्ड्स में ई ए यू से एंडिंग हो रहा है और इसका जो साउंड्स का एंडिंग हो रहा है वो ओ से हो रहा है। तो जितने भी वर्ड्स है इनको मैंने अभी पढ़ा और इन सारे वर्ड्स में मैंने जो एंडिंग्स किया Pronunciation से वो ओ से किया है। तो एक बार फिर से हम इसको पढ़ लेते हैं। A chapeau which means a hat, a couteau which means a knife, a bateau which means a boat, a château which means a palace, a plateau which means a tray, a réseau which means a network, la peau which means the skin, l'eau which means the water. तो ये ई ए यू, अगर ई ए यू से एंडिंग्स कोई वर्ड्स है तो उसका Pronunciation था। अब हम कुछ और भी Pronunciation के बारे में जानते हैं। आज मेरे वीडियो के अंत तक ज़रूर बने, क्योंकि मैं हर वो Pronunciation लेकर आया हूं जिससे आपकी फ्रेंच की जो रीडिंग है, जो पढ़ने का जो तरीका है, वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए हम कुछ और वर्ड्स को लेकर आते हैं कि हम उसको एग्जैक्ट में उसका जो Pronunciation होता क्या है। मैंने एक और वर्ड लिखा है ओ आई। अगर ओ आई अगर फ्रेंच के कोई भी वर्ड्स में अगर साथ नज़र आता है तो उसका जो Pronunciation होगा उआ, उसका जो Pronunciation होगा, जो साउंड होगा फ्रेंच में वो होगा उआ। तो इसके ऊपर भी मैंने कुछ यहाँ पे वर्ड्स लिखे हैं, चलिए हम उस वर्ड्स को हम देखते हैं जहाँ पे ओ आई साथ में आ रहा है और उसका जो Pronunciation हम देखेंगे, हम क्या देखेंगे, उआ।
जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा अ शुआ, ओ आई साथ में, ये आपको कहीं पे भी रहेगा, आपका स्टार्टिंग में भी रहेगा, बीच में भी रहेगा, एंड में भी रहेगा। तो जहां पे भी रहेगा, अगर साथ में रहेगा तो इसका जो Pronunciation है वो उआ। क्या होगा Pronunciation French में? उआ। अ वाजो, अ वाजो। यहाँ पे आप देख सकते हैं ई ए यू भी आ रहा है। इसके पहले मैंने जो साउंड्स बताया था वो ई ए यू का बताया था, जिसमें मैंने क्या उसको पढ़ा, ओ। तो यहाँ पे आ गया ओ आई, तो ओ आई को क्या पढ़ते हैं, उआ। और ई ए यू को हम क्या पढ़ते हैं, ओ। तो क्या हो गया, उआजो, उआजो। तो लास्ट में ओ भी आ रहा है, स्टार्टिंग में उआ भी आ रहा है। तो इस तरह से आप French के जो भी वर्ड्स हैं बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हैं। उआजो, यहाँ पे ओ आई आ रहा है। आ मुआ, आ मुआ which means a month, O I. आ स्वार, आ स्वार। यू बुआत, यू बुआत, यू पुआर, यू पुआर। आ पोइजन, आ पोइजन। आप हर वर्ड्स में देख रहे हैं ओ आई साथ में आ रहा। आ रुआ, आ रुआ, आ दुआ, आ दुआ। चलिए एक बार इसको फिर से हम पढ़ते हैं विथ जो इसका मीनिंग है। आ, आ शुआ which means a choice, a oiseau which means a bird, a mois which means a month, a soir which means an evening, une boîte, une boîte which means a box, une poire, une poire which means a pear, un poisson, un poisson which means a fish, un roi, un roi which means a king, un doigt, un doigt which means a finger. तो इस तरह के और भी वर्ड्स हैं, तो वीडियो में आप बने रहें। चलिए हम कुछ और वर्ड्स को देखते हैं, उसका Pronunciation क्या होता है। अब मैंने यहाँ पे एक वर्ड लिखा है जी एन। अगर French में कोई वर्ड है और वहाँ पे अगर जी एन साथ में है तो उसका जो साउंड होगा यानी Pronunciation होगा वो होगा निया। क्या होगा? निया। क्या होगा? निया। उसका Pronunciation निया होगा। उसके ऊपर मैंने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं, कुछ वर्ड्स लिखे हैं। चलिए हम उस वर्ड्स को हम देखते हैं और उसको हम पढ़ते हैं, और पढ़ने के बाद हमें समझ में आ जाएगा जी एन को हम क्या Pronunciation करेंगे। आप अल्फाबेट में देखते होंगे कि जी को हम क्या पढ़ते हैं, जे। क्या पढ़ते हैं? जे।
लेकिन यहाँ पे हम जी एन जी एन साथ में है तो यहाँ पे हम जे का प्रोनाउंसिएशन जी के साथ नहीं लाएंगे, बल्कि जी एन अगर साथ में है तो उसका प्रोनाउंसिएशन चेंज हो जाता है। तो क्या हो जाता है वो हम देखते हैं। जी एन को हम क्या पढ़ते हैं, न्या। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा ला मोन्ताइय, ला मोन्ताइय, ला लीन्य, ला लीन्य, आ पेन्य, आ पेन्य, यू अरण्य, यू अरण्य, मीन्यो, मीन्यो, गाये, गाये। आप सब में देख रहे हैं जी एन साथ में है, जी एन साथ में है। तो जहां पे भी जी एन अगर साथ में रहता है उसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो निया होता है। क्या होता है, निया। एक बार इसको रिपीट करते हैं और इसका जो वर्ड्स होता है, जो English मीनिंग होता है, उसको भी हम देखते हैं। ला मोन्ताइय which means the mountain, la ligne which means the line, a peigne which means a comb, you araignée which means a spider, mignon which means cute, gagner which means to earn. तो ये था जी एन का प्रोनाउंसिएशन। हमने अभी ई ए यू का प्रोनाउंसिएशन देखा, ओ आई का प्रोनाउंसिएशन देखा, जी एन का प्रोनाउंसिएशन देखा, कुछ और वर्ड्स है उन उनको भी हम देखते हैं। और हाँ, अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि फ्रेंड्स से रिलेटिव आपको जितने भी वीडियोस हैं वो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम कुछ और प्रोनाउंसिएशन के बारे में देखते हैं। जो फ्रेंच में साउंड्स होता है मैं उसी के बारे में आज आपको बता रहा हूँ। अभी मैंने बताया E A U, E A U का साउंड्स क्या होता है फ्रेंच में, मैंने उसके बारे में बताया। ओ आई अगर साथ में रहता है इसका क्या साउंड होता है फ्रेंच में, उसके बारे में मैंने बताया। जी एन, जी एन अगर साथ में रहता है उसका प्रोनाउंसिएशन जो फ्रेंच में होता है वो क्या होता है, उसका साउंड क्या होता है वो मैंने बताया। अब मैं यहाँ पे लेकर आया हूँ सी एच। अगर सी एच कोई वर्ड्स फ्रेंच के कोई वर्ड्स में अगर सी एच अगर साथ में है तो उसका जो प्रोनाउंसिएशन होगा श आएगा। इस तरह का जो छोटे छोटे वर्ड्स हैं, दो दो तीन तीन वर्ड्स को मिलाकर जो प्रोनाउंसिएशन बनता है, अगर उस प्रोनाउंसिएशन के बारे में अगर हम जान लेते हैं कि उसका एग्जैक्ट में साउंड क्या होता है, तो हम एक बड़े से सेंटेंस है, जो बड़े से वर्ड्स होता है उसको हमें समझने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। आप कहीं ना कहीं दो या तीन, जैसे कि मैंने सी एच का प्रोनाउंसिएशन श होता है, ओ आई का प्रोनाउंसिएशन उआ होता है और ई ए यू का Pronunciation ओ होता है। तो कहीं ना कहीं आपको इन तीनों या दोनों को मिलाकर बीच में भी वैसा वर्ड्स बनेगा, जिससे आपको अगर दोनों का Pronunciation आपको साउंड्स पता है तो पूरा वर्ड पढ़ने में कहीं पे भी कोई परेशानी नहीं होती है। तो चलिए हम अभी हम सी एच का जो Pronunciation होता है श, इसके बारे में हम जानते हैं। तो मैंने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं, जैसे कि अ शिया, आप देख रहे हैं यहाँ पे सी एच, अ शू C H, you chaise C H, un cheval C H, une douche C H, un chapeau C H, une cloche C H, un château C H. तो यहाँ पे बीच बीच में कुछ और भी वर्ड्स आ रहे हैं, जैसे कि ई ए यू। मैंने अभी बोला ना कि आपको इस Pronunciation से relative C H, E A U ये सब भी आपको कहीं ना कहीं एक साथ एक वर्ड्स में बीच बीच में मिल जाएंगे। तो इन सब वर्ड्स के बारे में अगर हम इसका जो साउंड्स होता है ये हम अगर पता हो तो French के जो वर्ड्स होते हैं उसको पढ़ने में हमें कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने ई ए यू, ई ए यू का जो Pronunciation होता है, जो साउंड्स होता है वो क्या होता है, ओ। और सी एच को मैंने क्या बताया है, श। तो यहाँ पे क्या हो गया, ओ और पी है और ओ है तो हो जाएगा पो, और यहाँ पे श, तो क्या उसका हो जाएगा साउंड, शापो। क्या हो जाएगा, शापो। वैसे मैंने यहाँ पे भी लिया है सी एच को हम क्या पढ़ते हैं, श, और यहाँ पे ई ए यू इसका जो साउंड होता है वो क्या होता है, ओ। तो दोनों का मिलाकर क्या हो गया, शातो। तो चलिए इसको रिपीट करते हैं after me. Un chien which means a dog, un chou which means a cabbage, une chaise which means a chair, un cheval which means a horse, une douche which means a shower, un chapeau which means a hat, une cloche which means a bell, un château which means a palace. अब सी एच से कुछ French में वर्ब भी होता है, जैसे कि ये नॉन है तो कुछ वर्ड्स भी होता है, उसका जो Pronunciation होता है वो भी शा होता है। फॉर एग्जाम्पल शौनते, शौनते which means to sing, to sing, तो यहाँ पे शौनते, तो यहाँ पे भी आ रहा है सी एच। काशे which means to hide, To heart. तो यहाँ पे भी सी एच आ रहा है। तो आपको सी एच से रिलेटिव आपको बहुत सारे नॉन्स भी मिलेंगे और आपको वर्ब्स भी मिलेगा। तो आप जहाँ पे भी सी एच को अगर साथ में देखें तो उसका जो साउंड्स होगा आप हमेशा सी एच को स साउंड्स देंगे। तो चलिए कुछ और भी फ्रेंच में Pronunciation है, कुछ साउंड्स है, उनके बारे में भी हम जानते हैं। फ्रेंच में अगर कोई वर्ड्स जहाँ पे आई डबल एल से बीच में या एंडिंग हो रहा तो उसका जो साउंड होता है वो होता है ई। क्या होता है? ई। तो ये मैंने आई डबल एल इसका साउंड्स अभी मैं बताने जा रहा हूं। इसका कुछ एक्सेप्शन साउंड्स भी है, उसके बारे में भी हम देखेंगे, लेकिन पहले हम इसको देख लेते हैं, उसके बाद हम उसके बारे में भी हम देखेंगे। तो चलिए आई डबल एल इसके कुछ मैंने एग्जाम्पल्स लिए हैं, यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिए हैं, उसको हम ई के साथ साउंड्स यानी Pronunciation देकर हम उसको पढ़ते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा you famille, you famille, I double L, you fille, you fille, I double L, A B A, A B A, I double L, A K O, A K O, I double L, U cheville, U cheville, I double L, U feuille, U feuille, I double L है, briller, briller, I double L, gaspiller, gaspiller, I double L. तो इन सारे वर्ड्स में आई डबल एल बीच में है, आपको लास्ट में भी मिलेगा, उससे हमें कुछ मतलब नहीं। अगर कहीं पे भी आई डबल एल साथ में है तो उसका जो साउंड होगा वो ई होगा। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस वर्ड्स भी हैं, पाँच दस परसेंट एक्सेप्शन होते भी हैं कुछ वर्ड्स के, तो उसको चलिए हम उस एक्सेप्शंस के बारे में भी जान लेते हैं। पहले एक बार इसको हम रिपीट कर लेते हैं और इसका जो English मीनिंग है वो भी हम देख लेते हैं। You famille which means a family, you fille which means a girl, a billet which means a ticket, a caillou which means a pebble, pebble यानी कि stone, you cheville which means an ankle, you feuille which means a leaf, briller which means to shine, Gaspiller which means to waste. यहाँ पे ब्रिये और गास्पिये ये जो दो वर्ड्स हैं ये फ्रेंच का वर्ब है, नॉन नहीं है। तो वर्ब के साथ भी आपको आई डबल एल साथ में कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा। तो चलिए अब हम उन एक्सेप्शंस के बारे में देखते हैं जो आई डबल एल के एक्सेप्शंस है और उसके कुछ वर्ड्स है जिसको हम क्या पढ़ते हैं, उसका साउंड्स क्या होता है, उसका Pronunciation क्या होता है, उसके बारे में हम जानते हैं। अभी जो हम लोगों ने देखा I double L, I double L इसका जो साउंड होता है फ्रेंच में वो क्या होता है, ई। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस वर्ड्स भी हैं, उसका जो साउंड होता है वो इल होता है। क्या होता है, इल, इल। तो यहाँ पे इल लगाकर हम कुछ एक्सेप्शंस वर्ड्स को देखते हैं और उसका साउंड्स हम क्या होता है वो भी हम देखते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा यू व्हील, क्या है, यू व्हील। इसके पहले मैंने जो आई डबल एल का जो साउंड बताया था उसमें क्या बताया था, ई। अगर उसके अकॉर्डिंग हम अगर इसको पढ़ते हैं तो क्या हो जाता है, यू वी, लेकिन इट्स रॉन्ग। करेक्ट क्या होगा, यू व्हील. यहाँ पे हम एक्सेप्शंस देख रहे हैं और एक्सेप्शन में जो आई डबल एल का जो Pronunciation है, जो साउंड है वो पूरा यहाँ पे you wheel, you आ विलाज, आ विलाज। यहाँ पे भी हम डबल एल को साउंड दे रहे हैं। थ्रॉ किए, थ्रॉ किए, मील, मील, मिलियों, मिलियों। तो ये सारे वर्ड्स है जहां पे हम आई डबल एल को साउंड यानी प्रोनाउंस कर रहे हैं और इसका प्रोनाउंस चेंज है। इसके पहले जो आई डबल एल का जो साउंड था, ई था, वो यहाँ पे नहीं है। You ville which means a city, a village which means a village, tranquille which means quiet, mille which means a thousand, million which means a million. सारे में आई डबल एल है। तो इस तरह का भी Pronunciation हमें फ्रेंच में देखने को मिलता है। वो पाँच से दस परसेंट कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, वो हर किसी न किसी चीज़ का एक्सेप्शंस मिलता है और उन एक्सेप्शंस पे हमें फोकस करना, उसको याद करना और समझना बहुत ही ज़रूरी होता है, ताकि फ्रेंच से रिलेटिव कुछ भी अगर हमें सीखना हो तो उसको हम आसानी से सीख सकें। तो आज के क्लास हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। जो हमारा क्लास था, साउंड्स था, फ्रेंच का Pronunciation था, इससे रिलेटिव अगर किसी को भी कुछ क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में किसी नए लेसन के साथ। Bye, take care.